सोशल मीडिया फेसबुक पर जिलाधिकारी bhagalpur के नाम से फेक आईडी बनाकर पैसे की मांग की जा रही थी। इस मामले में वरीय पुलिस अधीक्षक के द्वारा पुलिस अधीक्षक नगर के नेतृत्व में एक एसआईटी टीम गठित की गई। उक्त टीम के द्वारा किए गए तकनीकी अनुसंधान एवं विभिन्न स्रोतों से प्राप्त सूचना से ज्ञात हुआ कि इस घटना से भारतवर्ष के कई राज्यों से तार जुड़े हुए हैं, जो एक संगठित अपराध कर रहे हैं। अब तक के अनुसंधान से मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार आदि राज्यों के संगठित अपराधियों की संलिप्तता प्रकाश में आई है। उक्त टीम द्वारा तकनीकी अनुसंधान के आधार पर 10 जुलाई को मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिला के रामनगर थाना से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया तथा एक मोबाइल एवं एक सिम जब्त किया गया। 12 जुलाई को उत्तराखंड के हरिद्वार जिला के भगवानपुर थाना क्षेत्र से दो व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया तथा 43 चेकबुक, 8 पासबुक, 4 ATM, 2 आधार कार्ड, 1 DL, 3 pan card जब्त किया गया।
मामले संबंधित है। पहला मामला जो साइबर सेल से संबंधित है, इसमें जिलाधिकारी bhagalpur के नाम से एक फेसबुक आईडी बनाया गया था और उसका दुरुपयोग करते हुए कई लोगों से पैसे की ठगी की जा रही थी। इस संबंध में साइबर थाना में एफआईआर दर्ज किया गया जो कि 23/24 है, जो कि 3,20,000 रुपये ठगी से संबंधित मामला था। इस संबंध में एसएसपी सर के द्वारा एक टीम बनाया गया। इसमें डीएसपी लाइन जो कि अभी वर्तमान में एसएचओ साइबर थाना है और इनकी पूरी टीम थी। इन पूरे टीम के लगातार मेहनत के बल पे हम लोगों ने एक संगठित गिरोह का पर्दाफाश किया है जो कि विभिन्न राज्यों में कार्यरत था। राज्य क्रमशः मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और झारखंड। ये गिरोह इस सारे राज्यों में काम कर रहा है था, जो कि संगठित रूप से ये काम कर रहा था। टीम के द्वारा तकनीकी अनुसंधान के आधार पर 10 तारीख को मध्य प्रदेश के मनुपुर जिला के रामनगर थाना से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया था, जिसको कि माननीय न्यायालय में अग्रसारित कर दिया गया है, जिसका नाम कैलाश मांझी है, पिता भैयालाल केवट, जो कि अनूपपुर राज्य मध्य प्रदेश का रहने वाला है। अन्य टीम जो निकाली गई थी, जो उत्तराखंड जो टीम गई थी, जो 12 तारीख को दो व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया। इसमें अरविंद जो कि पिता स्वर्गीय अतर सिंह, दूसरा अभिषेक खुराना पिता स्वर्गीय जोगेंद्र सिंह, ये दोनों हरिद्वार के रहने वाले थे। जिसमें से अरविंद जो कि एक लेबर का कार्य करता है, जिसके अकाउंट पे पैसा गया था, परंतु जो हम लोग अनुसंधान में अब तक ये निकल के आया, जो अभिषेक खुराना है, जो कि इस पूरे गिरोह का एक अभी तक का जो वर्तमान में जो है किंगपिन है, इसके अनुसार ही जो है सारे अकाउंट को खुलवाया जाता था लेबर को कुछ पैसे कमीशन को देते हुए। इस पूरे दो व्यक्तियों के पास से 43 चेकबुक, 8 पासबुक, 4 ATM, 2 आधार कार्ड, 1 DL, 3 pan card को जब्त किया गया है।
तिलकामांझी थाना अंतर्गत सामूहिक दुष्कर्म मामले में घटना दर्ज होने के 36 घंटे के अंदर सफल उद्भेदन कर 04 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया। 13 जुलाई को bhagalpur पुलिस को एक नाबालिग लड़की के साथ हवाई अड्डा मैदान में कुछ अज्ञात लड़कों के द्वारा दुष्कर्म किए जाने एवं पीड़िता के मित्र के साथ मारपीट कर मोबाइल छीन लिए जाने के मामला से संबंधित तिलकामांझी थाना में शिकायत दर्ज की गई। महिला थानाध्यक्ष एवं तिलकामांझी थाना के महिला पदाधिकारी के समक्ष पीड़िता का बयान लिया गया, जिसकी वीडियोग्राफी कराई गई। तदुपरांत नियमानुसार चिकित्सीय जांच कराई गई। पीड़िता से पूछताछ में घटना 11 जुलाई के संध्या 7 बजे से 9 बजे के बीच का बताया गया है। पीड़िता के पिता के लिखित आवेदन के आधार पर सुसंगत धाराओं में प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान प्रारंभ की गई। उक्त मामले में वरीय पुलिस अधीक्षक आनंद कुमार के निर्देशन में श्रीराज पुलिस अधीक्षक नगर के निगरानी एवं अजय कुमार चौधरी पुलिस उपाधीक्षक नगर के नेतृत्व में एक SIT का गठन किया गया। उक्त सिट के द्वारा FSL की टीम एवं DU की टीम के साथ घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। उक्त सिट एवं DU की टीम के द्वारा तकनीकी अनुसंधान एवं मानवीय सूत्रों के द्वारा घटना दर्ज होने के 36 घंटे के अंदर सफल उद्भेदन कर 04 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया एवं घटना में प्रयुक्त गमछा, कपड़े आदि जब्त किए गए। गिरफ्तार अभियुक्तों के द्वारा घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार किया है। गिरफ्तार अभियुक्तों को न्यायिक हिरासत में भेजा जा रहा है तथा विधिवत अग्रतर कार्रवाई किया जा रहा है।
जैसा कि आपको जानकारी है कि एक विभत्स घटना जो तिलकामांझी थाना क्षेत्र अंतर्गत हवाई अड्डा परिसर में जो रेलवे लाइन के बाउंड्री किनारे जो हुआ है, जिसमें एक बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया। पुलिस को 13 तारीख को शाम में तकरीबन 7 बजे सूचना प्राप्त हुआ कि एक बच्ची के साथ कुछ अज्ञात अपराधियों के द्वारा सामूहिक दुष्कर्म किया गया है तथा उनके जो पुरुष मित्र थे उनके साथ मारपीट और उनसे मोबाइल को भी छीन लिया गया है। जैसे ही पुलिस को सूचना मिली, यह घटना 11 तारीख के शाम तकरीबन 7 से 9 बजे के बीच की घटना है ये। जैसे ही पुलिस को सूचना मिली, SSP sir के निर्देशन में उनके द्वारा एक टीम बनाया गया तथा मानवीय सूचना संग्रह किया गया, जिसमें कुछ संदिग्ध को हिरासत में लिया गया, उससे गहरी पूछताछ की गई और पूछताछ के क्रम में यह उन लोगों के द्वारा अपने अपराध को जो है कबूल किया गया है और जिसकी हम लोगों ने टेक्निकल एविडेंस से भी हम लोगों ने उसको प्रूफ किया है। इस संबंध में SIT के द्वारा FSL की टीम तथा DIU की टीम के साथ घटना पे जो हम लोग को साक्ष्य मिले हैं सबको एकत्रित किया गया है। घटना में जो इस्तेमाल गमछा है, कपड़े हैं, इन सबको विधिवत जब्त किया गया है और न्यायालय में भेजा जा रहा है। इस पूरे मामले में कुल 4 अपराधियों की गिरफ्तारी की गई है। मितन उर्फ मिति पिता वासुदेव मंडल, दूसरा रितेश कुमार पिता कारालाल मंडल, तीसरा भोला मंडल पिता बौन मंडल, चौथा राम कुमार पिता सीताराम मंडल, जो सभी जो है सच्चिदानंद नगर के रहने वाले हैं।
Naugachiya के इस्माइलपुर प्रखंड अंतर्गत शिव मंदिर टोला में अजीबोगरीब घटना सामने आई, जहां बारात को दरवाजा लगाने के दौरान लड़के की गाड़ी से लड़के को उतारने के दौरान शराब के नशे में लड़की पक्ष के बुआ के बेटे के द्वारा गोली चला दी गई, जिसमें मौके पर ही लड़के के मौसा की मौत हो गई। लड़के के मौसा की मौत के बाद माहौल गमगीन हो गया। इस मामले को लेकर करीब 3 थानों की पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं नवगछिया एसडीपीओ ओम प्रकाश कुमार भी मौके पर पहुंचे। उन्होंने बताया कि एफएसएल टीम एवं स्थानीय थाना की पुलिस छानबीन कर रही है। वहीं उन्होंने बताया कि लड़के के बयान पर आवेदन दर्ज कर लिया गया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि लड़की पक्ष के बुआ के बेटे साजन कुमार को लोगों ने आरोपी बनाया है। इसमें उसे शराब के नशे में हवाई फायरिंग और लड़के के मौसा के ऊपर गोली चलाने का आरोप लगाया गया है। वहीं लड़की के पिता ने बताया कि हमारी बेटी की शादी रात में होने वाली थी, जो कि रात में घटना के कारण अब नहीं हुई। वह कहते हैं कि शादी से पूर्व के रस्म में वे व्यस्त थे। अचानक गोली की आवाज सुनकर वह दरवाजे पर दौड़े तो लहूलुहान लड़का के मौसा को जमीन पर पड़ा देखा।
हम लोग लगभग जो है कि 11:30 बजे यहाँ पे पहुँचे चौक पे।
हम्म।
वहाँ से मतलब आते आते यहाँ 2 बज गया घर के पास।
हम्म।
वहाँ पे बोला एक आदमी गया और बोला कि अंदर गाड़ी घुसाइए।
हम्म।
गाड़ी अंदर घुसने का जगह नहीं था। इसी क्रम में जो है कि बकवास हो गया एक आदमी से, पर मेरा मौसा से। तो मेरा मौसा बोला कि अगर नहीं घुस रहा है गाड़ी तो कोई दिक्कत नहीं, मेरा बेटा पैदल ही चला जाएगा।
ठीक।
लेकिन उसी क्रम में एक आदमी आया शराब पी के और जो है कि हाथ में कट्टा था। उसके बाद जो है कि वो बोला कि नहीं अंदर नहीं घुसाइएगा तो हम मार देंगे।
हम्म।
हवाई फायरिंग किया। उसके बाद मेरा मौसा उसके ऊपर जो है कि कुछ बोल दिया, कहा तुम हवाई फायरिंग किया या फायरिंग किया।
हम्म।
इसी क्रम में जो है कि गोली मार दिया।
जिला प्रशासन bhagalpur द्वारा श्रावणी मेला में कांवरियों के लिए कई वर्षों से लगातार सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इस बार भी कलाकारों ने अपना ऑनलाइन और ऑफलाइन फॉर्म भरा, जिसका आज साक्षात्कार था। चयन प्रक्रिया में कलाकारों ने अपने गीत, नृत्य के जरिए ऑडिशन दिया। आगामी 23 जुलाई से श्रावणी मेला प्रारंभ होने वाला है। इसमें कई जगहों से चयनित कलाकार अपनी टीम के साथ शिव भजन, नृत्य नाटिका, नृत्य की प्रस्तुति करेंगे। वहीं यह चयन प्रक्रिया bhagalpur के बरारी स्थित डीआरसीसी कार्यालय में आयोजित की गई। चयन प्रक्रिया में निर्णायक के तौर पर जिला प्रशासन की ओर से कई पदाधिकारी मौजूद थे। चयन प्रक्रिया में चयनित कलाकार को उन्हें अखबारों और मोबाइल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा, ऐसा आश्वासन देते वहां के पदाधिकारी दिखे।
ऐसा अब जैसे कि जानते हैं, विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला का आयोजन प्रत्येक वर्ष होता है। जिला प्रशासन bhagalpur द्वारा जो bhagalpur का क्षेत्र है, Sultanganj से असरगंज तक, धांधी बेलाड़ी तक, तो वहाँ तक के जो कांवड़िया पथ है और वहाँ की जितनी भी व्यवस्था है तो bhagalpur जिला प्रशासन द्वारा किया जाता है। धांधी बेलाड़ी में सांस्कृतिक कार्यक्रम का प्रतिदिन आयोजन किया जाता है संध्या 7 बजे से 10 बजे तक। तो 30 दिनों तक वहाँ कार्यक्रम चलेगा और उसी के लिए 140 आवेदन आए हैं सांस्कृतिक दलों का, उसका ऑडिशन लिया जा रहा है और जो भी अच्छे कलाकार हैं या पहले परफॉर्म कर चुके हैं उन सबों को अवसर दिया जाएगा।
पिछले कई सालों से आ रहे हैं कंटिन्यू, क्योंकि हम लोग को देवघर में शो करना रहता है तो पहले ऑडिशन देना पड़ता है, उसके बाद शो मिलता है हम लोग करने के लिए।
श्रावणी मेला जो 30 दिनों का कार्यक्रम होने वाला है उसके लिए चयन हो रहा है कि कौन कौन कलाकार उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, कौन नहीं कर सकते हैं, और लोगों को जो भी पार्टिसिपेट सेलेक्ट हुए हैं उनको वहाँ मौका मिलेगा, मानदेय राशि प्राप्त की जाएगी, सरकार द्वारा बढ़ावा दिया जाएगा कलाकारों को।
तो क्या ऑडिशन खाना पूर्ति नहीं लग रहा है? इतना बड़ा मेला है उसके लिए।
जी, थोड़ा बहुत तो कह सकते हैं कि थोड़ा व्यवस्थित और व्यवस्थित तरीके से होना चाहिए था, क्योंकि लोगों की बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हो चुकी है। ऑडिशन के लिए लगभग 300 लोगों ने फॉर्म डाला है, तो 300 लोगों की व्यवस्था तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन उसमें से कुछ लोग ऑलरेडी चयनित किए गए हैं। तो जिस तरह से कि सर ने कहा था आते साथ कि आप सबको एक एक करके चूज़ किया जाएगा, वैसा हो नहीं पा रहा है। लोग अपने अपने तरीके से लाइन में चले जा रहे हैं, आ जा रहे हैं, तो ये तो नहीं है सही। लोगों को भी समझना होगा और यहाँ पर एक व्यवस्था भी बनानी चाहिए थी।
NHM कर्मियों द्वारा अपनी मांगों को लेकर के 8वें दिन भी हड़ताल पर है, जिससे स्वास्थ्य विभाग की व्यवस्था चरमरा गई है। आम लोगों को अपनी इलाज में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। bhagalpur जिला के सभी NHM कर्मियों के द्वारा हड़ताल पर चले जाने से आम लोगों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। हम आपको बता दें कि उक्त हड़ताली कर्मियों की मांग समान काम समान वेतन एवं फेशियल अटेंडेंस सिर्फ NHM कर्मियों के लिए ही क्यों, ये नियम सभी कर्मियों पर लागू होने की मांग कही गई। 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल डे के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर proud talent skill centre Bhagalpur के द्वारा मैराथन दौड़, प्रभात फेरी का आयोजन किया गया, जिसके तहत नाथनगर थाना, गुरुकुल उच्च विद्यालय नाथनगर एवं NHAT के किनारे में वृक्षारोपण किया गया, जिसमें नीम, अशोक, पीपल, बरगद इत्यादि लगभग 100 पौधे लगाए गए। इसके उपरांत सेंटर पर छात्र एवं छात्राओं द्वारा भाषण, लेखन, रंगोली प्रतियोगिता, केक मेकिंग का आयोजन किया गया। भारत सरकार युवाओं के लिए विभिन्न तरह के कार्यक्रम का आयोजन करते रहते हैं। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना सरकार का एक महत्वाकांक्षी योजना है। सरकार के द्वारा हर शहर में स्किल सेंटर की स्थापना की गई है, जहां पर स्किल डेवलपमेंट करने के लिए तरह तरह के कोर्स का निःशुल्क ट्रेनिंग दिया जाता है। प्राउड टैलेंट नाथनगर में अभी कंप्यूटर, इलेक्ट्रीशियन, ब्यूटिशियन और सिलाई कढ़ाई का निःशुल्क ट्रेनिंग 480 बच्चों को दिया जाता है।
केंद्र के मैनेजर अमित कुमार पाठक ने बताया कि प्रशिक्षण के बाद मिलने वाले कौशल प्रमाण पत्र से सरकार की योजनाओं से PMIGP उद्यमी लोन में सहायता मिलती है।